नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कुछ क्वालिटी स्टॉक्स के बारे में डिस्कशन करेंगे और Icicici prudential life insurance का नतीजे बहुत ही शानदार हैं, उसके बारे में भी हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो पहला स्टॉक जिसमें आप लोग तत्काल कुछ एंट्री बनाकर चल सकते हैं वो है CDSL। CDSL की बात करें तो डिपॉजिटरी का काम करता है, जो हम लोग शेयर्स बाई करते हैं वो CDSL में ही स्टोर होता है। और पास्ट एक दो साल में हम लोग को CDSL ने मल्टीबैगर रिटर्न निकाल करके दिया है, क्योंकि हम लोग देख रहे थे बहुत ही ज़्यादा डीमैट अकाउंट खुला है पिछले एक दो साल में ही, और हर महीने करीब ten lakhs demat account new खुल रहा है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा जागरूकता बढ़ी है डीमैट अकाउंट खोलने के लिए और शेयर मार्केट के प्रति, म्यूचुअल फंड के प्रति। तो इस कारण से CDSL main beneficiary होगा। जो हम लोग शेयर सेल करते हैं उसका जो डीपी चार्जेस वगैरह होता है वो CDSL लेता है। तो अभी मात्र सिक्स करोड़ डीमैट अकाउंट ही CDSL खोला है दोस्तों, और 131 करोड़ का पॉपुलेशन है, तो बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ पोटेंशियल रखता है ये एमसी सेक्टर और CDSL। तो इसमें भी आप लोग कुछ बाई करके ज़रूर से चलना चाहिए। अभी सबसे ज़्यादा ग्रोथ वाला सेक्टर ये एमसी सेक्टर है इंडिया में, तो इसमें हम लोग ज़रूर से एंट्री बना करके चलना चाहिए। तो जैसे प्राइस हम लोग देख रहे थे, प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा ऊपर चल रहा था, और यहाँ पे हम लोग बात किए थे कि जब प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा ऊपर चले तो कुछ F I I D I का सेलिंग आता है। तो सबसे पहले अपने मेथड को डिस्कस फिर से कर लेते हैं। एक 20 का मूविंग एवरेज यूज करते हैं जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा। दूसरा हम लोग 200 डेज़ के मूविंग एवरेज को यूज करते हैं जो कि आपको पिंक लाइन शो कर रहा होगा। और तीसरा इंडिकेटर हम लोग लगाते हैं पिवट पॉइंट या पिवट लाइन भी बोलते हैं, जो कि आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताता है। तो जैसे प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा ऊपर चले, यहाँ पे F I I D I S का सेलिंग आ सकता है। मान लीजिए हमारे पास अगर 10 स्टॉक है तो 3-4 स्टॉक ज़रूर से प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। जब प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा ऊपर चले तो वीकली चार्ट पे एनालाइज करके लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर कुछ प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो CDSL में फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में आता है करेक्शन करने के बाद, और इस लेवल पे हम लोग फिर से इसमें एंट्री लेने के लिए बोले थे CDSL को, तो इस पिवट लाइन पे रेजिस्टेंस फिर से लेता है और फिर से हम लोग को थोड़ा बहुत पुल बैक देखने को मिलता है। तो फिर से आप लोग को अगर एवरेज करना है तो एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल अगर 3-4% का आपको दिखता है CDSL में तब बाई करके चलना है, नहीं तो ज़्यादा पॉसिबिलिटी है इसको ब्रेक कर देगा 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के सपोर्ट को, तो बड़ा फॉल हम लोग को देखने को मिल सकता है। तो इसलिए 3-4% का बड़ा ग्रीन कैंडल दिखता है तभी CDSL को एवरेज करना है, बाई करना है। अगर इस लेवल पे पहले भी बाई कर चुके हैं तो यहाँ पे बाई नहीं करें, तुरंत से एवरेजिंग करने का जरूरत नहीं है, लेकिन फ्रेश एंट्री और ऊपर के प्राइस पे अगर फंसे हुए हैं CDSL में तब यहाँ पे हम लोग एवरेज करेंगे। और Icicici prudential life insurance जो कि एक प्राइवेट प्लेयर है इंश्योरेंस सेक्टर में, उसके नतीजे बहुत ही शानदार हैं, उसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो सेल्स रहा है मार्च 2022 के क्वार्टर में करीब 13,002 करोड़ का, और पिछले साल हम लोग बात करें तो पिछले साल करीब 19,281 करोड़ का सेल्स रहा था। तो सेल्स में हम लोग को थोड़ा बहुत डिक्लाइन देखने को मिल रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। लेकिन अदर इनकम की बात करें तो बहुत ही बड़ा अदर इनकम हम लोग को देखने को मिल रहा है, करीब 1000 करोड़ के अबव हम लोग को अदर इनकम देखने को मिल रहा है। पिछले साल की बात करें तो करीब 600 करोड़ का हम लोग को अदर इनकम देखने को मिला था। अदर इनकम की बात करें दोस्तों तो इंश्योरेंस कंपनी डिफरेंट शेयर्स को बाई करता है और भी बहुत जगह इन्वेस्टमेंट करता है, उससे इसका अदर इनकम जनरेट होता है। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो डबल से भी ज़्यादा हम लोग को नेट प्रॉफिट इंक्रीज होते हुए दिख रहा है। 185 करोड़ का हम लोग को नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। वहीं पिछले साल बात करें तो करीब 64 करोड़ का मात्र हम लोग को नेट प्रॉफिट देखने को मिला था। तो नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हम लोग को इंक्रीज होते हुए दिख रहा है और करीब डबल से भी ज़्यादा होते हुए दिख रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और इंश्योरेंस सेक्टर में हम लोग बात करते हैं, बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ है। Icicici Prudential life insurance भी एक लीडिंग मार्केट प्लेयर है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें हम लोग Icicici प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस की, तो प्रमोटर्स के पास करीब 73.41% का बहुत ही बड़ा होल्डिंग है। एफ I Is की बात करें तो एफ I Is ने भी बढ़िया स्टेक ले रखा है, करीब 16.35% का होल्डिंग है। तो पिछले क्वार्टर की तुलना में स्टेक जरूर से एफ I Is ने कम किया है, तो स्टिल सब्सटेंशियल होल्डिंग एफ I Is के पास है। पिछले क्वार्टर में 16.92% का होल्डिंग एफ I Is के पास था। डी I S की बात करें तो डी I S ने भी कुछ स्टेक बढ़ाया है, 4.74% का होल्डिंग डी I S के पास है। पिछले क्वार्टर में डी I S के पास 4.26% का होल्डिंग था। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास 5.5% का होल्डिंग पब्लिक के पास है। तो क्वालिटी स्टॉक में पब्लिक का होल्डिंग जरूर ही कम होता है। एफ I Is और डी I S का अच्छा स्टेक है, 20% से ऊपर का स्टेक है, जो कि अच्छी बात है। प्रमोटर्स का बहुत ही बड़ा स्टेक है, तो एफ I S D I S का स्टेक आपको कम लग सकता है, क्योंकि बहुत ही कम ही शेयर फ्री है। तो एफ I S D I S का स्टिल बहुत ही अच्छा होल्डिंग है। तो क्वालिटी शेयर होल्डिंग पैटर्न भी है Icicici प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस का। और बात करें Icicici प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस की दोस्तों, तो लगातार हम लोग को गिरावट देखने को मिल रहा था। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा ऊपर चल रहा था। ऐसे में ही हम लोग बात करते हैं एफ I Is का सेलिंग आ सकता है, डी I S का भी सेलिंग आ सकता है। तो एफ I Is का हम लोग को सेलिंग शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी देखने को मिलता है। इसी कारण हम लोग को लगातार गिरावट होते हुए दिखा था Icicici प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस में। तो पहला एंट्री हम लोग 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में लेने को बोलते हैं। उसके बाद और भी अगर नीचे आता है तो हम लोग जहाँ पे सपोर्ट लेता है जिस पिवट पे, वहाँ पे और भी अपना क्वांटिटी को इंक्रीज करते हैं। तो इस पिवट पे हम लोग को सपोर्ट दिखा था और जैसे ही 20 के मूविंग एवरेज को क्रॉस करता है और प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा था, तो यहाँ पे अपने वीडियो में अपडेट भी किए थे Icicici प्रूडेंशियल लॉन्ग टर्म के लिए आप लोग बाई करके चल सकते हैं। तो यहाँ पे अगर बाई किए होंगे तो अच्छा खासा एंट्री आप लोग को मिला होगा। अगर फ्रेश एंट्री लेना है तो फिर से अभी यहाँ पे बाइंग करने का अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि अपने टॉप से अच्छा खासा फॉल कर चुका है और प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से नीचे भी चल रहा है। तो एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल अगर 1-2% का भी आपको Icicici प्रूडेंशियल में दिखता है तो ज़रूर से लॉन्ग टर्म के लिए आपको बाई करके चलना चाहिए। तीनों private insurance player SBI life और एचडीएफसी लाइफ और आपका Icicici प्रूडेंशियल, तीनों में से आप तीनों में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, चाहे किन्हीं दो स्टॉक्स में आप ज़रूर से इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि जैसे जैसे एलआईसी का मार्केट शेयर दोस्तों कमेगा, मेन बेनिफिशरी यही तीनों स्टॉक्स होने वाला है। और धीरे धीरे करके जो टर्म इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस हम लोग देख रहे हैं, ज़्यादातर प्राइवेट इंश्योरेंस प्लेयर का ही होता है। तो इसलिए एलआईसी का मार्केट शेयर लॉन्ग टर्म में घटने वाला है। तो ये तीनों मेन बेनिफिशरी होगा और बहुत ही ज़्यादा अंडर पेनिट्रेशन है इंश्योरेंस सेक्टर का, तो इसको जरूर से बाई करके चलना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ वाला सेक्टर है। और अगला स्टॉक की बात करेंगे सौरभ मुखर्जी का कॉफ़ी कैन पोर्टफोलियो का स्टॉक Aavas Financers की हम लोग बात कर रहे हैं। इसमें भी हम लोग को लगातार गिरावट होते हुए दिख रहा था, कुछ समय से साइडवेज मोमेंटम 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में चलते हुए दिख रहा था और उसके बाद एक बड़ा सा फॉल हम लोग को Aavas Financers में भी देखने को मिलता है। तो फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा था और इस पिवट रेंज पे हम लोग को कुछ सपोर्ट दिखता है, तो इसी पिवट रेंज पे हम लोग कुछ बाई करने के लिए भी बोले थे। यहाँ पे 20 के मूविंग एवरेज को क्रॉस करता है तो यहाँ पे आपको कुछ एंट्री बनाना चाहिए था। अगर अभी तक एंट्री नहीं बना है Aavas Financers में और बाई करके चलना है तो थोड़ा बहुत आप लोग वेट कर सकते हैं और जैसे ही 20 का मूविंग एवरेज क्रॉस करता है और प्राइस ऊपर क्लोजिंग देता है 200 डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर, तब आप लोग को बाई करना है। 3-4% का बढ़िया कैंडल से क्लोजिंग देगा तब बाई कीजिए, नहीं तो यहाँ से भी और भी नीचे आ सकता है। तो इसलिए इसमें थोड़ा वेट एंड वॉच करना पड़ेगा और जैसे ही प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग देता है Aavas Financers, तब आप लोग Aavas Financers में बाई करके चल सकते हैं। और अगला हम लोग शानदार IT stock के बारे में बात करेंगे, हैप्पीएस्ट माइंड। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में इसका बहुत ही अच्छा काम होने वाला है। तो इसमें भी हम लोग को लगातार गिरावट देखने को मिल रहा था, प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा ऊपर चल रहा था। यहाँ पे हम लोग कुछ प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए भी बोले थे कि हैप्पीएस्ट माइंड में आप लोग कुछ प्रॉफिट बुक कर सकते हैं क्योंकि एफ I I D I का सेलिंग आ सकता है। उसके बाद हम लोग को बड़ा फॉल देखने को मिलता है दोस्तों और प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आता है और बढ़िया सा ट्रायंगल पैटर्न हम लोग को दिखता है। और ट्रायंगल पैटर्न का हम लोग बात भी करते हैं, जिधर भी ब्रेकआउट होगा पावरफुल मोमेंटम उधर होगा और नीचे की तरफ ब्रेकआउट होता है तो ज़्यादातर हम लोग को नीचे आते हुए दिखा। तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में कुछ सपोर्ट नहीं लेता है और ऊपर क्लोजिंग नहीं देता है, तो इसलिए कोई एंट्री हम लोग को 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में नहीं मिला था। लेकिन जैसे ही 20 के मूविंग एवरेज को नीचे हम लोग को क्रॉस होते हुए दिखता है बड़ा ग्रीन कैंडल से, तो इसी कैंडल में आपको हैप्पीएस्ट माइंड को बाई करके चलना चाहिए था। अगर इस कैंडल में आप लोग बाई करके चले हैं तो अभी ज़्यादा प्राइस ऊपर नहीं गया है, तुरंत से एवरेज करने का ज़रूरत नहीं है। अगर फ्रेश एंट्री लेना है या ऊपर के प्राइस पे फंसे हुए हैं तो एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल अगर 3-4% का हैप्पीएस्ट माइंड में आपको दिखता है तभी बाई करना है, क्योंकि 20 के मूविंग एवरेज के प्राइस नीचे चल रहा है तो ज़्यादा पॉसिबिलिटी है और भी नीचे आने का। तो अगर नीचे फॉल होता है तो फिर से हम लोग को इस लेवल पे आते हुए दिख सकता है दोस्तों। और नेक्स्ट पिवट करीब 908 पे है, तो हम लोग को हैप्पीएस्ट माइंड में नियर टर्म में 908 का भी प्राइस दिख सकता है, क्योंकि इस पिवट पे तो ऑलरेडी प्राइस चल रहा है नियर अबाउट। तो अगर फॉल होता है तो 908 तक आ सकता है और पीछे भी यहाँ पे सपोर्ट था तो फिर यहाँ पे हम लोग को बाइंग बनेगा। लेकिन अगर 20 का मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग देता है 3-4% का बढ़िया कैंडल, तब आप लोग एंट्री बना सकते हैं। अगर यहाँ पे बाई किए हैं तो इस लेवल पे फिर से एवरेज कर सकते हैं और हम लोग ऊपर के प्राइस पे फंसे हुए हैं तो और भी एवरेज यहाँ पे कर सकते हैं। हम लोग ज़्यादातर अप ट्रेंड में ही दोस्तों एवरेजिंग करना पसंद करते हैं, डाउन ट्रेंड में हम लोग लोकेशंस का वेट करते हैं, हर वीडियोस में बात करते हैं, क्योंकि मान लीजिए डाउन ट्रेंड में हम लोग एवरेजिंग करेंगे और डेली फॉल हो रहा है तो बहुत ही ज़्यादा हम लोग निगेटिव जा सकते हैं, माइनस ट्वेंटी परसेंट थर्टी परसेंट किसी भी स्टॉक में जा सकते हैं।
तो इसलिए लोकेशंस का वेट करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर डाउन ट्रेंड में हम लोग एवरेजिंग करेंगे तो ज़्यादातर एवरेजिंग हम लोग को अप ट्रेंड में करना चाहिए। तो होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा, टेक्निकल एनालिसिस समझ में आता होगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए।